चलो अपन पटाक्सी आते है उतर के एक बार में चल के यहां पर हम लोग मैं जब यह था मेरा अपना ओफिस तभी और एक हम तीन दोस्त है जी एक दोक्टर है हमारे पराग जवेरी एक हमारे बिजनसमेन है दोक्टर है अपना मिस्टर विरेंशा या जो एनसिया क्लब के बुनिया देखते थे इसके बाद वो अपनी गाड़ी लेकर आ जाते थे रूटीन गाड़ी में बैटके हम यहां आ जाते थे और कुछ नहीं बस यहां गाड़ी पार्क करके पस गाने सुनते हैं एक देड़ घंटा बैटते हैं गर चले जाते हैं इधर सेंग दना लो चाह की दवा है आप उंको बोलो अरे चाचा जरा यह जुकाम हो गया यह अरे बेटा देखो एक काम करो तुम एक दालचीन ही लो एक यह लो एक वो लो उसको मिश करके खा जाओ सब तुमारा पूरा-पूरा मतलब आप कोई भी उनसे आप पूछ सकते हैं तो वो यहां यहां य मेरे बड़े बाई हैं उनके साथ भी हम लोग मेरी फियाट में हम लोग आते थे यहां बैठने बिल्कुल किरती नहीं होती ती रात को मुश्कल से को आपको मतलब 20-30 लोग दिखेंगे यहां पर 20-30 में ज्यादा बोल रहा हूं और उन दिनो नमक हलाल के गाने पग अब घर ले जाते हैं अब अब फिर अगले दिन उसको आप फिट करते हैं और कैसे डुवा करती थी हम लोग इता लेट जाते हैं अब इता जरूर हूं मैं एक मैंने फिल्म की थी गुजराती ओके कि अब भुशिए भुशिलाब हम वह काफी मतलब इंट्रनाशन फेस्टिवल थोड़े जी मतलब वह क्या बोलते हिं की हो फेस्टिवल टाइप फिल्म या जी समाझ वह बहुट बड़ी है उसमें कुछ पेटिस-च्छतिश गाने थे हूह हम् धुशिक टाइब मुशिकल मुजिकल तो नहीं थी पर पॉलिडिकल सटायर टाइब थी अभी मूभी पे शायब है वो अच्छा जी तो वो रोल के लिए मुझे थोड़ा वजन कम करना था तो यहां पर आगे वेक स्विमिंग क्लब है मफतलाल करेक्ट तो वहां का मैं लाइफ मेंबर हूं अरे वहां तो तो ऑफिस से में वहां स्कूटर पार्क करके चेंज करके बारिश में फिर यहां पूरा मरें ड्राइब वहां से लेकर के अपने अबरोई तक मैं जॉगिंग करता था और वापस जाता था जॉगिंग करते करते तो पैट आलीस मिनिट लगते थे और कुछ देड़ महिने मे सूला किलो वजन कम किया था तर भी और वो जो मज़ा था मतलब हलकी बारिश हो रही है संसेट हो रहा है और ब्यूटिफुल बादल नरिमन पॉंट संसेट्स आर वन बेस संसेट्स आपका कई लोग को पता नहीं है बट में विल बी में की लॉंच आइड में आप हैं जिसम पांडे जी ने उसको डिरेक्ट किया और पहली बार ऐसा हुआ उनके ड्रेस दादा जो पुराने थे उन्होंने बताया कि सुभे सुभे हम लोग नौ बजे की शिफ्ट थी हम पॉंच गये थे साढ़े आट बजे और वहां पे मतलब हैड्रेसर लड़की को भी बुलाया ग और करीब मुझे लगता है साढ़े देस बजे हमने शूरू किया शूट जी और आपको पाजूब हो गया मतलब वो दादा बता रहे थे बाई 1.30 या इट वस ए रैप मतलब मास्टर भी हो गया क्लोस भी हो गया सब कुछ हो गया तो वो जो दादा थे ड्रेसमें दादा वो जामने जलदी जार रहे रहे यार इंता कमाल लोगा आज तक बुल एम इतने साल से साह के साहूं वो लाज तक अभी सन efecto कुछ नहीं ओगा कि एतना जल्दी पैकप हो गया। अ प्रसून जी के साथ है। मैंने काप फी एडस की उन्हों मुझे साथ यहुं Ox Lucky मैनने प्र ब मैं विल बी मैं फिर हो कैसे जिब लप लप आए येस वो भी एक मैन है की थी हाँ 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 ये क्या इंट्रेस्टिंग स्टोरी है आपके बहुत ही मज़दार वो डिरेक्टर है मतलब जी मुंबई के लोगों की कई कहानिया आपके पास हो तो मुंबई के लोग मतलब सब जिन्दा दिल एक दम जैसे आपने वो 26 जुलाई का जो हाथसा हुआ उसमें रियल मुंबई का जो स्पेरिट है जी वो पूरे इंडिया को देखने को मिला करेक्ट की देखे कैसे भयंकर सिचूशन आ गई थी लेकिन लोग एक दूसरे की मदद कर लिए रस्ते पर उतर आया थे कि लोग चल चल के जहा रहे तो लोग अपने घर पे पानी खाना जो भी है जो भी जहां जहां फसेद है उनको हेल्प करने के लिए कुछ लोग जैसे वो गटर के जो धकन थे जहां जहां खुले कितनी लोग उसमें गुज गय क्योंकि पानी बारा हुए पता नहीं है चलते चलते अचानक आप उसमें गिर गए तो बारिश में आप किदर थे तब अरे वो भी एक इंट्रेंस देत आप ऊपर वालकेश्वर ओक लेले हां लेला चलो चलो यह भी पुरानी यादे जरा हां ताजा करे वालकेश्वर का तो यह यह के बाद फिर प्रता चला भी थोड़े दिन मतलब बारिश बंद हो जाएगी यह वो लेकर बंद नहीं फिर आ के नहीं बहुत बारिश हो रही है लाइट आने का कोई चांस ही नहीं है शूटिंग कैंसल हुआ और तब मेरे पास एक एस्टीम हुआ करते थी और मैं खुद ही च अधर कोलेज के पास आके गाड़ी बंद पड़ गई अधर कोलेज तक चली चली बात है वहां तक भी चली और फिर उसने दम तोड़ दिया और उपर से बारिश यह वो मैं बहुत बारिश क्या करूं अभी बीच में तो खड़ी नहीं कर सकते हैं तो मैं अभी धक्का भी कैसे मारू लेके नो वहां एक बस भी रुकी हुए थी बस में हमारा एक स्पोर्ट वाला बंदा था वो बैड़ उसने देखा तो बीचारा उतर के आगया उसने एल्प करके विर मैंने गाड़ी साइट अभी आप यकिन मानो उसको मैं लेकर आया टो करके और रिपेरिंग में दिया लेकिन तभी हो चीप विप का मामला नहीं था ना इतना हाइट तो कुछ 16-17,000 में पूरी गाड़ी रिपेर हो गई फूरी नहीं बन गई और फिर से चलने लगी अरे वा यार तो फिर अच्छ है आप लोग काफी लेकिन हमबल भी रहे काफी टाइम तक इवन आफ्टर टीम के उसी बिकेम सच अ बिग तिंग आप लोग वही अपने घर में रहते थे क्यों हां मतलब यहां यहां भी कुछ यहां पांच-छे साल अभी है जो तोड़ा सा बड़ा घर लिया है कुछ 2016 में हम लोग शिफ्ट हुगे हां अब तक वही अपने एक चोटा सा गर था वहीं रहते थे करें सामने सामने ही वहीं पार्ला में जी और पार्ला इस बहुत मज़दार एरिया है क्योंकि एक तो कन्वीनेंट ऐसा हाईवे नजदीग है एरपोर नजदीग है और मार्केट बहु काफी बहुत सारे आर्टिस रहते हैं महराथी थीटर के महराथी फिल्म के और काफी मतलब बड़े-बड़े विक्रम गोखले जी है अच्छा तेंडूलकर जी है अरे बहुत बहुत सारे रसी का जोशी करके बहुत बड़ी एक्ट्रेस अभी नहीं रही बट वही पार्ला म कुल्चुरिली वरी रिच एरिया यह बता मुंबई का स्लाइंग जो मुंबई की भाशा है वो आपको फैसिनेट करती के कोई कोई शब्द की गुजराती का तो बहुत इंफ्लूएंस है हमारी दिन चर्या में यहां से राइट टन यह लेकिन सीधे का सिगनल कुल है क्या अ जैसे आप गर्दी भी बहुत बोलते हो आप गर्दी बोलते हो हम गर्दी बोलते है जैसे वो एक इंट्रिस्टिंग है यह सारे गुजराती भाशा के ही शब्द को बोने ले रखे है क्यों ऐसा है और वापरनेका परवर्था यह सब मुझे बहुत पेवरेट लगत अगर आप देखें तो यह बिजनिस टर्मिनोलोजी एक तरही किसे है ला वह इंट्रेस्टिंग है उस वह इंफ्लूएंस तो खाऊ-गली वगरे आप जाते हो या आपके वह शौक कम हो गए है मैं खाऊ-गली तो वैसे भी कभी नहीं जाता था क्योंकि ऐसे पता नहीं रस्ते बाइसे खड़े रहे के खाने का मुझे बहुत पड़ा अजीब लगता है लेकिन पहले कॉलेज की टाइम में या ऐसे दोस्तों के साथ पाइदुनी जैसे अरिया है तो बहुत रहर कभी कभा चाहिज पुने चले गए मैं रख वाला बहुत बड़ी अओवा कर सब्सक्ति है तो उंके अनका दोसा कभी ख़या है अरि अब अभी अब अब चुद कुद कहना बनाती हो गाव ड़ी नहीं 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 कहना जनता हूं अब बनाने चाहिप बना सब्सक्ष्प्प्र अच्छा रीडियोलोजिस्ट है वह वह भी हम लोग चिल्ट मतलब उनको देखके मैं इन फैक्ट यह मैं एक्टर बना हूँ अच्छा वह बच्पन में चिल्रन्स प्लेस करते थे तो एक नम्देव भाई का यह प्ले था नारद नी चोटी इंद्रनु आसन नारद नी चोटी तो उसमें वह नारद बनते थे बहुत खुट से चोटे से गोलु मोलु से हाँ तो वह प्ले देखके यूनो बोजे वह एक और दूसरा उसी में और एक्टर थे मतला मिलिन दवे जी अभी अमेरिका में है मिलिन दवे का नाम सुना है मैंने अच्छा वह का अफी साल से वह तो बहुत बढ़िया एक्टर थे यह चिल्डर्स प्लेज में तो यह सब मतलब जब मैं लिटल जेटर में में मेरा दाकिला करने गए तो वह लोग सब वहां किसी शो के लिए जा रहे थे अभी हो यह इंदर अन्वाजा नारद नी चोटी ओ प्ले चल रहा था उनका तो वह बस बस आई थी और उसमें वहां पूरी टीम एकटा हुई थी तो संता कुकणी में भी ओ लोग ने कुछ किया हुआ था तो उनी की मतलब मैं नकल करता था घर पे पहली बार उनको देखके मुझे अरे यह तो वह है और यह वह है उनको लाइफ देख रहे हैं अरे रे रे र है मीरको लागा अफिक में भी शौक रहा को वॉज़िक में भी शौक उख रहा है पर बस यही रीग्रेट है कि भगवान और अच्छा गला दिया हुता है मैं समेझा हुयह दरत चीन नहीं आप आया क्यों कि आप चीटिंग नहीं कर सकते सिर्च सीर्टिंग इरे मुजना भी दरत हैँ जरा सा भी आपका शूर हिला तो माइक पकड लेगा और वो पता चल जाएगा तो यह एक रिग्रेट है कि यार एक अच्छा सिंगर अगर मतलब जैसे अभी सोनु निगम जी है इतना बढ़िया मतलब जो कितना मतलब मुजिक मैं समझता हूं कि अगर आपको चलो प्रोफेशनली आपको करियर नहीं भी बनाना है लेकिन आप तांद पूरा लेकर बैड़ के इतना बढ़िया बढ़िया स्ट्रेस बस्टर है कि आप एक आदे गंटे के लिए बैड़ के एक सूर लगा के तो एक अलग साधना है अलग एक समाधी है तो एक अलगी मेडिटेशन है वो मैं अगरी करता हूं आप से एक दम यह रिट्विक ने आपको रील तो कहरे करने को नहीं बुला कि आप भी शॉट फॉर्म कॉंटेंट खाली एक ही आपका डश्ट बिन वाला ही आया था एक पस नहीं वह तो एक्चल आप रूम में लगा हुआ था और नीचे डस्बीन था तो मैं पता नहीं कुछ सोच में था और मैंने वह ऐसे किया मैं यह आ क्यू नहीं रहा है तो फिर वह अपना बिडे है मंदार वह भी मेक अप बैठा था तो फोन पर देख रहा था तो उसने वह देखा और उसने शू है सब जी इतना काम रहता है कि सब इस सब के लिए टाइम चाहिए आपको तो फैसिनेटिंटिंग है दुनिया सोचल मीडिया की भी हाँ ने ने ऑफकोस डेंजरस भी है क्योंकि एक बार किसी ने कुछ गलत आपके बारे में लिख दिया तो भी सालों तक फिर से वह दो-तीन साल के बाद वापस उबर के आता है कितनी बार कितनी लोगों ने कितनी बार अभी देसे अफ़ाय फैलाई है कि मैंने शो छोड़ दिया है ऐसा क्यों को दूसरा पता नहीं एक तो पहले आया था कि किसी कोई न्यूस पेपर गुजरात का न्यूस पेपर था उसने एप्रिल में लिखा था कि एप्रिल फूल अथिंग तभी किसी ने किया कि वह एप्रिल फूल वाली लाइन काट के वाटसेप पे चला दिया तो अभी वह क्या एतना एनर्जी जाती है क्योंकि अपने जानने पैचानने वाले लोग और प्रब्लम होता है उनको जवाब दो फिर से त सिद भाई ने मुझे चोइस दिया था कि क्योंकि वह बच्छपन से जानते है मुझे मुझे इंट्रकॉलिजेट के टाइम से उनको कि मुझे पता है तुम जो भी रोल करो के अच्छा करोगे तुम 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 रिसाइड करो तुम्ह क्या करना है चंपकलाल या जेठालाल क्योंकि मैं तारग भाई का जो ये कॉलम जिस से बनी है वच्छपन से हम लोग पढ़ते आये है तो मुझे पता था कि क्या है क्या नहीं मैं बोला चंपकलाल का तो मैं एक्चली दिखोंगा नहीं और लगूंगा ही नहीं जेठालाल भी जो औरिजिनल तारग भाई का उनक कि जब कॉलम आते थे उसके वह बहुत ही दूबला पतला आदमी विदा चारली मॉस्टाश और ऐसा है और मैं तो थोड़ा सा गोलू-मोलू हूँ तो मैं भी पता नहीं कैसे पर मैं कोशिश कर सकता हूं जेठालाल के इसमें तो मैं ठीक है फिर तो सरह से फिर जेठालाल का किरदार मैंने किया और यह एक तो उन्होंने यह सीरियल बनाने का सोचा और बनाई और उसमें मुझे ऐसा अच्छाया रोल दिया क्योंकि इसकी वज़े से यूनो मैं अपना जो हुनर है या जो भी है थोड़ा बुक वह मैं लोगों तक पहुंचा सका तो अभी इस्पिरेशन क्या रहती है जब आपका यह इतना बड़ा कैरेक्टर हो जाता है और क्या-क्या सोच रहो क्या करना चाहते हूँ मैंने अच्छी लाइफ में कभी कुछ प्लान किया नहीं है अच्छा मतलब जब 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 मिलता गया ओ मैं करता गया जैसे मैंने बताया कि यह इतना लंबा चलेगा यह इतना पॉपिलर होगा और अभी यह डेफिनेटली मतलब जैसे आज ओटीटी पर बहुत बड़िया काम हो रहा है तो कुछ ऐसा इंट्रेस्टिंग अगर काम मिले यही डर है कि उसमें गाली कलोज पता नहीं क्यों बिना हो अचे बहुत होती है बहुत मतलब तो वह थोड़ी दिक्कत है कि अगर ऐसा कुछ हुआ तो मैं नहीं कर पाऊंगा तो क्योंकि अच्छे अच्छी सी पर देश थी कि क्या ने पहले तक सेंसर था तो मेरे क्याल में मिरकौ अमेश ऐसा लगते कि सेंसर शे पुत्ति हाड नहीं थी बोलके खुल गया जैसा अब जैसे अब देखे कि जो बड़े-बड़े हमारे मेकर्स होग है राज किपूर साब है रशीकेश मुखर जी है सब बढ़िया आप रशीदा की कोई भी फिल्म देख लीजिए यह यह याद है आपको सीलिंग आता हुआ यहां पर कभी आये आप लोग फिर देखे बात के दस साल तक तो बन रहा था अपना यह बन रहा था तभी जब पहली बार जब ओपन हुआ तो एक चैरिटी और्ग का कुछ इवेंट हुआ था तो उन दिनों मतलब जब नया नया खुला ही था यह तो साइकल लेके हम लोग आये थे यहां पर और पुरा मतलब काफी सब सीरियल से और काफी अलग-अलग मेडिया इंटरेंश्में वल्ल्ट से काफी सेलेब्रिटीज आये थे तो हमारी तारक सेलिंग और फिर मेबुक शुटियों वगरा सब भूब के बहुत मज़ा आया था था भी वायर यह आप लोग टीम के उसी को लेके काफी घुमें भी हो होंग-कॉंग के डिस्नीलांड में गए थे आप लोग शुटिंगे में बिल्कुल बिल्कुल वो कैसा था था पत्ली होई होती है यह प्रकि सुबह से रात तक हम लोग एक से एक सीन मतलब मुश्किल से सोने को मिलता है जी रात को दस बज़े तक सुबह 8-9 बज़े से शुरू होता है शुटिंग रात को 9-10 बज़े तक चलता है तो जैसे सिंगपोर हम लोग गए ते कुरूज में मतलब हम सब देखते थे तो रात को जब देखते थे तो सब के 15,000-20,000 स्टेप हो चुटिंग और कही बार ते एक दो बार तो मैंने मतलब ज़े रेस्टरूंट थी जहांके पामारा डिनर ओर्गनेस किया हुआ था वो रूम से इतना दूर होता था तो मैं तो कही बार पैक सब्सक्राइब करने करने के अब कभी ऐसा लगता है कि अपन डिरेक्ट करें या प्रोड्यूस करें आइधिंग सी एवरी यह जो डेजिगनेशन है ना मैं समसा हूँ कि एक स्पेशलाइज स्किल है तो ऐसा नहीं कि अभी ओवरनाइट आपने अचानक आप उठके भी अब होना चाहिए रिसर्च इतना होना चाहिए लेकिन आज का लिए हां काफी लोग ऐसे ही कोई भी ऐसे बन जाता है तुक्य में चालू करते हैं डिरेक्टर भी मतलब वो एक अलग स्पेशलाइज स्किल है तुसे तरह प्रोड्यूसर की भी एक अलग स्किल है अंडिड पसें अगर आप में है वो टेम्परामेंट आप कर सकते हैं फाइन बट मैं समझता हूं कि बगवान ने हरे को एक अगर लगे रहे तो इसी को डेवलप करें तो आप लाइफ में डेफिनेटली आप कुछ बन सकते हैं इंडिस्टिंग वरना आप क्या है कि जैक अफ़ोल मास्सर ऑफ नां येस वैसा काम हो जाएगा येस अप हर जगह हाथ मारने जाएगे तो कहीं के नहीं रहेंगे सही बल्याएफ तो मुझे बहुत पहले ही समझ में आएगा कि यह एक्टिंग जो है वो समझ में पना काम है कि अगी दुकान और यौह सकते हैं। वह चल सकती है। लेकिन इतना काम करने के बाद जो प्लेज भी मैंने दो-तीन दिरेक्टी है। तो थोड़ा सब वह एक सीन का मतलब कैसे क्या मांटिंग होना चीए। सीन में कैसे क्या जाना चीए। थोड़ा सा काम काम को सीखाता है। थोड़ा सीख आ गई है तो डिरेक्शन डेफिनेटली के बारे में मैं आगी जाके अगर मौका मिला तो मैं सोच सकता हूँ जी बाकी डिपार्टमेंट ने बाकी प्रोडूसर का तो वो टेमपरामेंट मैंने समझता हूँ मुझ में नहीं है क्योंकि उसमें बहुत कुछ आप कभी जूट बोल ही नहीं सकता है वो मेरे चहरे पर देख जाता है तो मैं किसी को मैनिपुलेट करी नहीं सकता हूँ अपना दिल में वो बोल देता हूँ तो मैं वाउच करूँगा मैंने एक लड़की की शादी में पिता जी के मुझ को देखा हुआ है तो मुझे पता है कि वाई कितनी टेंशन रहती थी और कितना एंजोई भी करते थे वेरी गूड वेरी गूड तो यह इंप्रोव выпट बतակ यह काफी लोग आवा तारग पै्ता के दीक अपाया तो कितनों इंप्रोवडस एशन होता है कितना जर्नी रही चाह सिर्णार कितना कारते शहां भी कितना करते है पहले चूट दे रखी है, तो आपको कुछ अच्छा लगता है, तो आप उसको एनाइंस क्योंकि आपको एनाइंस करना है. एक राइटर ने लिखा है, फिर वो सैट पर आके एक्टर अगर उसको काफी सारी चीजे सूचती भी है, तो वो अपने हिसाब से वो इंप्रोवाइज करता है, तो इसमें भी काफी सारा इंप्रोवाइज होता है, तो स्क्रिप भी होती है, मैं जैदा, नो डाउं, लिखते ह सब का गोल यह है कि हम जितना हो से उतना लोगों को अच्छा मनुरणजन दे सके तो एक अच्छा शोग बनना चीए अच्छा एपिसोड बनना चीए कि लोगों को समय मज़ा आए तो सब की कोशित यही रहती है कि अच्छा काम करें और हर सरे डिपार्टमेंट आज भी कभी क्या होता है कि जब successful होने के बाद आपकी responsibility और बढ़ जाती है क्योंकि लोगों की expectations बढ़ जाती है तो फिर आप और स्वामी नार्ण संस्ता है मैं उससे 2008 में मैं जुड़ा और जस्ट बिफोर तारख मेता का ये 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 मुझे मुझे मिला मैं फरवरी में जुड़ा और मुझे जुलाई से ये तो मैं एक तरह के से मैं ये भी मानता हूं कि ये मेरे गुरू के आशिरवाद है कफी उन्होंने दो असरे भोला नहीं कि ऐसा काम मिलना और ये मैं ये ये मुझे आम भी MARMM कि आता ने मुझे पता है क्योंकि हम दो साल से ट्राइ कर रहे थे उसमें कई बार ऐसा भी होता था कि आप उधर involved है तो हमें डेट नहीं मिल पाएंगी क्योंकि अफ्ते में आप जो पूरा जो यह दिमाग में चल रहा होता है नेगेटिव यह वो कुछ भी वो दो गंडे आप वहां गए तेक तरह के कांसलिंग हो जाता है अरे बहुत सारा कच्रा दिमाग से निकल जाता है और बहुत सारी समझ भी आप में आ जाती है तो मैं समझा हूं कि बहुत राइट टाइम पर सचसंग मुझे मिल गया यह जो पॉपुलारिटी मिली उसके पहले क्योंकि अगर वो नहीं होता जीवन में तो पता नहीं मैं आज कहां होता मैं अपने आपको बहुत बड़ा मतलब स्टार समझ रहा होता है कि यह मेरी पॉपुलारिटी फेम ऐसी चीज है अपके दिमाग में गुज गई तो अच्छे अच्छे उसमें पतलब रास्ता से भटक जाते हैं तो वह सक्सेस पचाना भी मुझे लगता है कि बहुत डिफिकल्ट एसपेक्ट है और वह सचसंग की वज़े से मुझे लगता है कि मैं थ पॉपुलर हो गया था शो जी और वह नावराद्री के फंक्षन में मुझे बुला था तो एक साथ में कुछ वहां पे 25 अजार का क्राउड था और स्टेज पर जैसे मैं घया तो लोग मतलब चिल्लम चिली और यह चिल्लम चिली यह बंबयाल है हाँ यह है वर्ड है कि पू रहा है मेरे लिए पहला एक्सपीरेंस था है और मैं मनी मन बगवान को मतलब में याद कर के मैं कहा रहा हूं कि अब क्या experience करा रहें बगवान जी कैसा कभी मैंने like में सोचा भी नहीं था हां ऐसे मतलब ऐसा विजूल में कभी देख पाऊंगा इस एक्टर ज़िस कैसा लग मतलब मैं तो सबसे मज़ा तो मुझे जो आप मुझे मेरे बुलेश्वर ले गए वो एरिया देखके इतना मज़ा आगया क्योंकि बच्पन के इतनी सारी यादे हैं अजी मैं लाइफ में इतना नहीं बोला करें अपने में सब में मैं इधर पानी पी गया हूँ पुरा बट इंट्रेस्टिंग मज़ेदार घर वाले मेरे वाइफ को पता जिलागा तो सबसे पहले नाराज होंगी कि शूटिंग से जाने के बाद ना इतने थक गए होते हैं नहीं बात करते हैं कि आप कुछ बोलते नहीं है पुरा दिन इतना डाइलोग बोलना होता है इतनी एनरजी जाती है कि भर आगे एनरजी बचती नहीं है वह सेट भी आप पहचान गया हूंगे घर की तरह ही यह किये नहीं था कल यहां पर यहां क्यों है एक दूसरा घर ही है आप लोग हमें यह बताईए कैसा लगा आपका अब अब दूसरा अब दूसराइब करना जरूर और तारट में था कोल टेश में देखते रहूं